सबी विद्यार्थियुक नमस्कार सीटेट की परिच्छा जो 7 जुलाई 2024 को आय जीत हुई उसमें CDP के हम आपको प्रसनों के उत्तर बताने वाले हैं आपने पेपर दिया हो तो उनको मिला लीजेगा और जो आगे 2025 में सीटेट की त्यारी कर रहे हैं वो देख सकते हैं किस प सिट्छार्थियुक की बीट वेक्तिकत अब विद्यार्थाओं का सम्मान करना चाहिए और सभी सिट्छार्थियुक को आवशकताओं के अनसर अपने सिट्छन को रहे है किया हो आपगालत है A सही R गलत क्या होगा आपका A सही है और R गलत है उत्तर आएगा आपका A फर्स्ट नेक्स्ट पियाजे और वाई किसी धानतों में प्रमुक समानता है आपका सेकेंड है समानता पुछी गई है पियाजे वाई किसी धानतों में समानता है इसमें होगा आपका बच्चों की स्वैम की दिशाक में संगलगनता और जुड़ा होगा यह जो A नंबर का अपसन है इसमें यह सही होगा दोनों के सुधानतों में यह बात कॉमान है कि बच्चों की स्वैम से उनका मिलना चाहिए और उनका स्वैम से जुड़ा होना चाहिए और सिच्चा में उनकी संगलगनता होने चाहिए A नंबर एक नंबर तीन की बात करें तो यह जो आपका दिया हुआ च्छात्रों के विभिन समुहों को पूरा करने के लिए निमिलित में कौन से सांसक्रित रूप से उत्तरदाई सिच्चा का सही वर्डन करता है तीसरा का वगा आपका देखिए सही वर्डन क्यों करता है चुवी चारित करता है नुकुलित करता है वभी भेदित करता है मान की एक नहीं करता है ठेक ओन टू ध्री अपूर और एक कौन्सरों हो ड़िए three बच्चे वैसकों से किस प्रकार भिन होते हैं? बच्चों की सूच, वैसकों से गुलात्मक रुप से भिन होती है, यह अंसर हो जाएगा आपका. नमबर वन नेक्ष आप एक सिच्चक है जो अपने छात्रों को परास अंग्यात्मक कोशल विक्सित करने में मत करना चाहते हैं, लिकिन में लिकित में से कौन सी रणनीती इस प्रकार के चिंतन को बढ़ावा देने की सबसे अधिक संभावना है? वो रणनीती पुछी गई है, तो है छात्रों को अपने स्वयम के सीखने और सोचने की प्रक्रिया प्रविचार करने के लिए प्रोसाहित करना यह हो जागा आपका यह चार नमबर का उप्सन सही हो जाएगा. शेर कर दीजेगा यह वीडियो जिनोंने CDP का पेपर दिया, जो CTAT 2020 का दिया हो, CDP मैच कलने हैं अगर है लेव वाइगोट्सकी के अनस्वार भाषा और विचार के बीच क्या संबन्द है, तो भाषा और विचार इसमें भाषा और विचार एक दूसरे से सोतंत्र है और भ फरस्ट आ रहा होगा या सेकेंड है, ठीक है मेरे हिसाब से, फरस्ट है लेकिन सेकेंड की भी संभावना लगा नजर आ रही है, तो इसको में स्टाल लगा जाते हैं, अगला है एक सिच्छ का सात्वे नंबर क्प्रस्टन है, एक सिच्छ का खुद से पुस्ति के मैंने, मै ऐसे अनबो कैसे अपराथ कर सकती है, इसमें चात्रों के परावना से विभेन प्रकार की वस्तों को वर्याद करने हैं, और वर्याद करने के सकता हो, वास चात्रों में किस प्रकार की बुद्ध्य मता को बढ़ा देने कोशिश कर रही है, तो शिच्छ का प्रयास कर रही है भाषाई बुद्ध मता की तीन नमबर आप समझाएगा आपका नेक्स्ट है छात्रों के लिए कच्छा में पर्तक्राइब सबसे अधिक प्रभवित होती है जब क्या होता है या सीखने की अवधि में यह होगा आपका चार नमबर का सीखने की गतिवीदी के दोरान और पास चात्र भी होता है नेक्स्ट है रामा एक सेच्छे का है जो वाई गुद्ध की किस सिद्धामत को अपने कच्छा में लागू कर रही है और वह तुनोती पूर्ण कार करने के लिए अपने च्छात्रों को समुष में काम करने के लिए नुक्त करती पहाँ कि दोरान एक च्छात्र को महत्तुर संकलप्ना को समझने में संगर्श करत का ता है विकास में शामिल है। ये सामिल है मनो सामाजिक विकास में सामिल है। ये नमबर आपसन जो है मनो सामाजिक विकास इसमें सामिल है। रचनावादी, सिच्छ, विद्यार्थियों को किस अधिगम क्योर ले जाता है। ये खोज आधारित ले जाता है। तीन नमबर आपसन सह प्रगत्सील सिच्छा में बच्चों को किस प्रकार देखा जाता है ग्यानवर्दक और अर्थ की रचना करने वाले इसके रूप में देखा जाता है बच्चों को एक नमबर आपसन से यह जीन प्याजे के संगात्मक विकास का सिध्धानत यह बताता है कि नमबर तेरा प्रस्ण पाठकरम को बच्चों के अनुसार समूँ और चलों को ध्यान में रखतर तयार किया जाना चाहिए वो ऐसा तयार किया जाना चाहिए बच्चों के आयू और उनके सीखने के चमता के अनुसार इस पाठकरम को डिजाइन किया जाए अगला है महरत हाज से करने के लक्ष है निराद करने से छादर के अभिक्रणा और योगिता के बारे में विचार कैसे प्रवाइथ होते हैं यह अक्सर योगिता के इस्थिर दिश्टिकोंड में बढ़ी हुई बाहरी अभिक्रणा और इस्वास को दरशाता है एक नमबर यह होगा एक नमबर आपसानब का पंद्रवायागा अप्ता का किसर अस्था के दोरान जेंडर अपेच्छाओं के अनुरूप इस्थित और प्रुसत्तु की प्रमपारों को पालन करने के लिए दवा बढ़ जाता है जंडर और जंडर भूमिका जैवी कुरूप से नरायत की जाती है यह सही आपका उर आर गलत है जैवी कुरूप से नरायत नहीं होती है और किसर अस्था में इस्थित और प्रुसत्त के परमपारों का पालन करने के लिए दवाओ डाला जाता है कि हिस्त्री ऐसे कपड़े पहने की अप्रोस ऐसे पहने का कुछ बंधन लग जाते हैं इस्त्रीयों पर तो परमपराओं का पालन करने लिए बताया जाता है यह सही और आर्गलत नेक्स्ट है आपका सिचकों को विदार्थियों के बीच बहस्चर्चा और सहयों को प्रस्थायत करना चाहिए यह ज्यान उत्पादिनिक निश्क्रिप्रकिया और स्वामय गतिविद्यों में सक लगता है और पूर्ण अधिकम में बाधा डालता है इसमें ए सही है और आर्गलत है ए सही है आर्गलत है नेक्स्ट निव लिखित में से क्या द्रिष्ट बाधित विद्यार्थियों को कच्छा में भागदारे लेने में बाधा उत्पन्न करता है मुद्रित पुष्ठके और नोट्स दरश्टि बादेत हैं तो मुद्रित पुष्ठके कैसे पढ़ेंगे? चार नमबर इसी प्रस नहां है कोई टक नहीं है अगला है अपका निम्लिकित में कौन सुमेलित यूगम सही सुमेलित यूगम है यह पूछा गया ना तो इसमें है आपका मानक संदर्वित मुल्लैंकन साथियों के परदेशन क्तुलना करता है यह आपका जो अप्टसन चार है यह सही है यह यूग जो आपका सुमेलित यूगमन है चार नमबर यह सही हो जाएगा अगला सुनीता एक बारा वर्षी लड़की है विशेश संगीती की छमता रख्की उसके मातेफिता दोनों ही नुपण गाया का और वे सुनीता को अपनी आवाज को और बेहतर करने के लिए प्रशिचनल कच्छा में भेज रहे हैं सुनीता को यह छमता संभावीत रूप से कि के अन्ता क्रिया का परवाम है ये इस इन्रूआन सक्ता और परवाता बनना का परवाम है उसको ऐसा अन्रूआन शेक्ता के ऑप फिरू में और घर में उसके हो लिए हैसा है नमबर वाना सही होगा सरल प्रसंद था लारेंस कोलबर्ग ने बच्चों के नैतिक विकास को ध्यन के लिए किस वी दिकाव क्यों किया है तो यह जो किया है पाठ्थों के बच्चों के सामने नैतिक दो इधाय रखना और अनुक्रियाओं का समालोचन करना यह आपका चार नमर गला अप्सन से होगा अगला है स्कूलों को उसको लोगों उस राचे की भीतर कार करना चाहिए जो तयार उत्पाद। सीखने के पढ़ाओं का आत्लून करते हैं सीखने पके तौरपन और और पदानुक्रमित होते हैं इसमें आपको A और R दोनों गलत है A भी गलत है आपका R भी गलत है दोनों गलत अपसन है अधी कथन भी गलत है और कारवन भी गलत है अगला है निवले कौन सा कथन स्वालीनिता के संबंदर में समिर सही है स्वालीनिता के संबंद में आपका कौन सा कथन सही है तो ये अप हो जाएगा आपका तांतिर की ये विकार है ये स्वालीनिता एक तांतिर की ये विकार है चार नमबर का आपसन हो जाएगा आपका किस अधिकम की रनित में बच्छों धरा दूसरे को सीखना सामील है जो उन्होंने शीखा है ये है आपका पारेवराली ये पारस्परिक सिछन होता है इसमें बच्चों दरा दूसरों को सिखाना सामिल होता है जो उनने सीखा है वो दूसरे सिखाते है तो इसको पारस्परिक सिछन गहते हैं अगला है समिदनसील अवदी होती है जिसके दोरान कुछ पर्यावरणी कारक होते हैं इसमें विसे सुरुप से सामान विकास के लिए महत्पून होती है पठन वैकल से जू जाए चात्रों को पढ़ना सिखाया सकता है इसमें फूनोलोजिकल मेथड दोरा ठीक है विवस्थित धुनात्मक प्रिशिष्चन के मादधन से जिससे कहते हैं थू सिस्टेमेटिक फूनोलोजिकल ट्रेनिंग के दोरा नेस्ट है निम्र कौन सा पढ़न सम विषलैन शात्मक में चिंतन को बढ़ावद देता है इस कोस्ट यह भारत में जन्संक्या व्यभिनकारण च्बिण क्या है ठीक है जन्संक्या वाला एक लाइन में होजाएक आधर वुराज्यान थी एक लाइन वह कितने तो अगला है शिचकों को बच्चों के को प्रयूक के लिए बहुत सारे अफसार देना चाहिए और गैर उधानों पर चर्चा करने चाहिए बच्चों में गलत धानाओं से निपटने का एक रचनात्मक तरीका विप्रीत उधाना प्रस्तुत करना है इसमें हो जाएगा आपका दोनों सही हैं और सही वाक्या है यह वार दोनों सही हैं और सही वाक्या है यह भी सही है और यह भी सही है विप्रीत उधाना भी देना चा इस याई संस्क्रित में समाजी को सद्धवना पर दोड़ देते हैं और कुरोध की अभिविक्ति प्रोसाइद किया जाता और शर्म को प्रोसाइद कियाता भावनाएं प्रवक्तिक परक्षों सीखने में कोई भूमिका नहीं दिवाती हैं तो इसमें हो जाएगा एस ही है एस समालो चंद पर चिंतन को विक्सित करने के लिए सिच्छक को क्या करना चाहिए सिच्छक को ऐसे सवाल देने चाहिए जिससे निशकर्च और व्याख्याएं समाल सामिल हो निशकर्च भी सामिल हो और व्याख्याएं भी समालो शामिल हो नंबर वान हो जाएगा इसका अंसर इंक्लूसीव क्लास्रूम्स है समावेशी कच्छा ठीक है? इसके विसे में विप्रस्ना हैं तो इसमें होगा अलग-अलग समावेशी कच्छा क्या होती हैं? परिवासा अलग-अलग भिनताओं के दिसे दिये जाते हैं शामयवेशी क अच्छा ऐसी classroom होती है जिसे कहते हैं inclusive classrooms are those class that are inclusive classroom are meant to offer differential instructions as per individual differences सब्सक्राइब नमबर वन हो जाएगा तो CDP की students हमने आपको answer की इसमें दी और एक दो को answer किलावा हमारे आपको लगबख सभी प्रसुनों को उत्तर सही मिलेंगे तो बने देए हमारे चैनल पर हम और आपको seated के और second shift के भी और first to five के यह आपको दिये हमने six to eight भी देंगे ब मिलेंगे नमस्कार